दोस्तो आज ये वीडियो बहुत ही खास होने वाली हो क्योंकि बात करने वाला हूँ सुकन्या सम्रिधी योजना 2022 के बारे में 2022 में जो चार ने बदला हुए हैं और क्या-क्या बदला हुए हैं उस बदलाओ के बारे में हम बताएंगे इन च्छोटी सी रकम आप अपने बैटी के नाम से जमा करते हैं और जब एक ल法 की होती है तो आप उनके नाम पे अच्छा मोटा प्हीन से ज्यादा आज इसी प्लान पर मिलता है तो आप सभी को बता दे सुकन्या सम्रिदी योजना आपकी बेटी के बहतर भविश्य के लिए थोड़ा थोड़ा पैसा इकटा करना रहता है और 64 से लेकि 74 लाख रुपए तक आपको एक मोटे मोटी रकम मिलती है जब 21 वर्ष की जो आपकी ठीक है फ्रेंड्स और इसका जो एकाउंट खुलवाना होता है वो पोस्ट आफिस वगएरे में आप कहीं भी खाता उसका खुलवा सकते हैं बैंक में ब्रांच में भी इसका खाता खुला जा सकता है और धिरे-धिरे करके इस पैसे को जमा करना होता है आप जहां भी जिस विभाग में आपने जमा किया हुआ है वो आपको एक मोटा मोटी रकम देता है जो कि आप अपनी बेटी का करनेदान खुबराम से कर सकते हैं तो जान लेते हैं सुकन्या समृदी यूजना है क्या चीज इसमें कब यह लांच किया गया था और किसके द्वारा यह लां किया गया है वीडियो में आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स आप सभी से हमारी गुजारिस है कि अगर आपको हमारी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो एक लाइक जरूर कर दें और इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी सेर करें ठीकना बहुत सारे सब्सक्रा सब्सक्राइब निकरते हो जली सब्सक्राइब करो और बगल में जो बेल आइकन घंटी दी ना उसको भी एक बार दबा दो और आल अट्पिकेशन पर सेट कर दो ठीक है इससे होगा क्या फ्रेंड्स की आने वाले जितनी भी नई नई वीडियो हम आप सभी को लिला रहे है वो आपको सबसे पहले पहुच पाएगी जिससे कि आप अपडेट रहेंगे ठीक है तो चलिए अब शुरू करते हैं आराम से देखिए वीडियो को स्केप मत कीजेगा ठीक है अपने वीडियो में आगे बढ़ते हैं बदलाव के बाद इस योजना में निवेश को और आसान बना दिया गया है यह बहतर मौका है उन अभिभावकों के लिए जिनके घर में 10 साल से कम उम्र की बेटिया है जीरो से लेके 10 साल की जो कम उम्र की बेटिया है उनके लिए बहुत ही लावदकारी है सरकारी समाल सेविंग योजना कैटेगरी में सुकन्या सम्रिधी योजना एक पापलर बचत योजना है और आपके घर में 10 साल से कम उम्र की बेटिया है तो आपके नाम पर एकाउंट ओपन करवा सकते है केंदर सरकार ने सुकन्या सम्रिधी योजना से जुड़े पाँच बड़े बदलाव किये हैं बदलाव के बाद इस योजना में निवेश को और आसान बना दिया गया है ये बहतर मोका है उन अभिभावकों के लिए जिनके घर में 10 साल से कम उम्र की बेटिया है आई जानते हैं SSY योजना के बदलाव हुए है पहला बदलाव क्या है अब एकाउंट नहीं होगा डिफाल्ट पहले क्या होता था कि कुछ साल जमा करने के बाद कुछ साल छोड़ देते ते लोग तो एकाउंट डिफाल्ट हो जाता था इस योजना में क्या बता रहा है कि सुकन्या सम्रिधी योजना में हर साल कम से कम 250 रुपए और अधिक्तम डेड़ लाक रुपए जमा करने का प्रावधान है पहले निमतम रासी नहीं कराने पर एमाउंट क्या होता था डिफाल्ट हो जाता था आपको पहले बता चुका हूँ लेकिन अब ऐसा नहीं होगा अब एमाउंट को दोबारा एक्टिव नहीं कराने पर मिच्चोर होने तक खाते में जमा रासी पर लागू दर्ब्याज मिलता रहेगा यानि पहला फायदा यह है कि आप साल में 250 रुपया भी जमा करेंगे तो आपका अकाउंट चलता रहेगा डिफाल्ट नहीं होगा ठीक है पहले बहुत सारा ऐसा होता था कि 2 सल 4 सल जमा कि यह 4 सल के बाद हमने जमा करना बंद कर दिया तो हमारा अकाउंट जो है डिफाल्ट हो जाता था अब ऐसी स्किम नहीं है भी सुकन्या समर्दियोजना का लाव उठा सकते हैं और टेक्स चूट का भी लाव ले सकते हैं प्रावधान है इस तरह का अब तीसरी चूट के बारे में बात करते हैं तीसरा चूट यह है कि अब 18 साल की उम्र में लड़की कर पाएगी एकाउंट ऑपरेट 18 साल की उम्र हो जाने के बाद जो है लड़की नाबालिक से अब बालिक हो जाती है तो वो अपना एकाउंट खुदी अपरेट कर सकती है चौथा क्या दिया है अब एकाउंट बंद करना असान सुकन्या समर्दियोजना के एकाउंट को पहले बेटी के गुजर जाने या उसका पता बदलन पर किया जा सकता था लेकिन अब अगर अगर अकाउंट ओलडर को जानलेवा बिमारी हो जाया तो अकाउंट को ब्सक्री करा जा सकता है अगर बहुत जाती है जो इकाउंट बंद करना होता था या नहींों होता था मतलब काफी समस्या हमस्या होती दिक्कत होने लगती थी पैसा को आपस माद्यम से जैसे वह Harvey उसके माद्यम से अपने अकाउंट बंद करा सकते हैं और आब से बात करते नियम के तहट खातों के में गलत ब्याज डालने पर वापस लोटाने के प्रावधान को अटाया गया है क्योंकि पहले मैसा था कि अगर गलत से ब्याज पढ़ गया है तो उसको वापस कर लिया जाता था लेकिन अभी प्रावधान को अटा दिया गया है इसके लावा खाते प तो एक साल से लेकर के, जीरो से लेकर के दस साल की जो बेटिया है, उनके लिए रामबाड ये एक प्लान है, अगर आप माता पिता हैं, आप सोच रहे हैं अपने बेटी के भविसे के बारे में, तो ये प्लान, ये स्कीम आपको ज़रूर लेना चाहिए, क्योंकि पैसा धीरे जीरे पैसा कठा करिए, और कठा करने के बाद आप उनके भविसे में इसको लगा सकते हैं, साधी विवाही करना बहुत बड़ी बात नहीं है, आपका जब हो रहेगा तो उनके भविसे के लिए भी आप उस पैसा को यूज कर सकते हैं, भविसे आपको कैसे बनाना है, आप खुद सोच सकते हैं कि आम अपने बेटी का भविस से कैसे बनाएंगे एक प्लान थी जिसके माध्यम से हम आपको समझा चुके हैं और अगर आपको कुछ भी पूछना है कुछ भी जानना है सुकन्या समर्दी यूजना के बारे में तो आप हमारे वीडियो पर कमेंट करके ब कुरुआ होता ना और यार चैनल पर नए हो इतना वीडियो देर तक देखते हो दीक सब्सक्राइब कर लो ना सब्सक्राइब कर लेने से क्या होता है फायदा बहुत बड़ा होता है बाद शेकर अगले वीडियो में बाए बैया